Hello student, myself leelam chandrakar. आज की इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे environmental ethics को। तो सबसे पहले तो ये एथिक्स है क्या और इसका ओरिजिन क्या है। तो एथिकस का जो रूट है वो एथिकोस, जो कि ग्रीक ओरिजिन का वर्ड है, या फिर एथिकस जो कि लैटिन ओरिजिन का वर्ड है, वहाँ से आता है, जिसका मतलब होता है set of code of conduct. ये फिलॉसफी की एक ब्रांच है जो कि हमें ये बताती है कि क्या सही है और क्या गलत है, what is right and what is wrong, इसके बीच फ़र्क करना सिखाती है। अगर हम इसे डिफाइन करना चाहें तो हम कह सकते हैं creating a moral sense of environmental conservation in each person is called environmental ethics. प्रति व्यक्तियों के अंदर, मतलब सभी व्यक्तियों के अंदर एक सेंस ऑफ एनवायरमेंटल कंजर्वेशन, पर्यावरण के संरक्षण का एक सेंस, एक अंदर से जो आवाज़ आती है कि हाँ मुझे ये करना चाहिए, पर्यावरण का संरक्षण करना चाहिए, उस मोरल सेंस का जो क्रिएशन है प्रत्येक व्यक्ति के अंदर, वो कहलाता है environmental ethics. अब बात करते हैं environmental ethics के व्यू की। तो इसके दो व्यू हैं, इसमें से फर्स्ट है यूटिलिटेरियन जस्टिफिकेशन और सेकंड है इकोलॉजिकल जस्टिफिकेशन। तो सबसे पहले हम देखते हैं यूटिलिटेरियन जस्टिफिकेशन को। ये क्या कहता है कि आप हर चीज़ को जो धरती पर है उसको एक्सप्लॉइट कर सकते हो, इकोनॉमिक पर्पस के लिए आप इकोनॉमिकली चीज़ों को एक्सप्लॉइट कर सकते हैं। जैसे कोई जंगल है बहुत बड़ा और उसके नीचे हीरे की खान मिल गई आपको, तो आप उस जंगल को काट करके हीरे की खान तक पहुंच सकते हैं। ये यूटिलिटेरियन जस्टिफिकेशन है। लेकिन वो हीरे क्या आपको ऑक्सीजन के भंडार दे पाएंगे जो आप सांस लेते हो? नहीं। लेकिन ये कॉन्सेप्ट जो दिया था जॉन लीक, मिल्टन फ्रीडमैन और पीटर ड्रकर ने, ठीक है। एक्चुअली ये कॉन्सेप्ट दिया था मिल्टन फ्रीडमैन ने और जॉन और पीटर ने सपोर्ट किया था। एक्चुअली ये जानते थे चीज़ों की कीमत, कीमत के बारे में इन्हें बहुत जानकारी थी, लेकिन वैल्यू की नहीं थी। और ज़्यादा ज़रूरी है वैल्यू, सांस जो आप ले रहे हो वो ज़्यादा वैल्यूबल है हीरे, सोना, चांदी इन सब चीज़ों से, ठीक है। लेकिन यूटिलिटेरियन जस्टिफिकेशन इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए नेचुरल रिसोर्सेज के एक्सप्लॉयटेशन को जस्टिफाई करता है। ये फॉलो करता है Classical market mechanism of individual preference को, यानी कि इन्वायरमेंट और दूसरी और भी चीज़ों को ये इग्नोर करते हुए, यहाँ तक कि सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडाइनेमिक्स को भी ये इग्नोर करता है। सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडाइनेमिक्स कहता है कि एनर्जी को अगर एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में अगर हम ट्रांसफॉर्म कराते हैं तो बीच में इस प्रोसेस में एनर्जी लॉस होगी। तो इसलिए सुमेकर ने, मतलब कि ई एफ सुमेकर ने कहा कि इस चीज़ों का कोई पर, परमानेंस नहीं है। इंडिविजुअल प्रेफरेंसेस और ओवर कंजप्शन को जब हम ज़्यादा तवज्जो देंगे तो ये अल्टीमेटली पहुंचाएगा हमें ट्रेजेडी ऑफ कॉमन्स की तरफ। ट्रेजेडी ऑफ कॉमन्स इकोनॉमिक्स में एक समस्या को कहते हैं, जहाँ पर हम इंडिविजुअल प्रेफरेंसेस को जब ज़्यादा तवज्जो देंगे या फिर जब हम इकोलॉजी और इन्वायरमेंट को किनारे रखते हुए ओवर कंजप्शन ज़्यादा करने लगे नेचुरल रिसोर्सेज का, तो ट्रेजेडी ऑफ कॉमन्स का उदय होता है। ठीक है। अब कोनराड लॉरेंस ने, जो कि एक नोबेल लॉरिएट थे मेडिसिन में, उन्होंने कहा no one has the right to overturn an ecological balance which belongs to everyone. ये अधिकार किसी को नहीं है कि वो इकोलॉजिकल बैलेंस को तहस नहस करें। उसके बाद सेकेंड है इकोलॉजिकल जस्टिफिकेशन। ये मॉरल जस्टिफिकेशन या फिर इन्वायरमेंटल होलिज्म के नाम से भी जाना जाता है। ये कॉन्सेप्ट रिजेक्ट करता है ओवर कंजप्शन को और विश्वास करता है कि जितनी भी दुनिया में लाइफ फॉर्म है उन्हें बराबर का अधिकार है जीने का, सर्वाइव करने का। लेकिन उसका एक निगेटिव आस्पेक्ट भी है। ये संभव ही नहीं है कि आप दुनिया के सभी लाइफ फॉर्म को बराबरी का अधिकार दें। जैसे कि अगर किसी को ट्यूबरकुलोसिस की बीमारी है तो यानी वो बैक्टीरिया से इन्फेक्टेड है। अब उस बीमारी से बचाने के लिए उस व्यक्ति को ऐसी दवाई खानी पड़ेगी जो एंटीबायोटिक हो। अगर आप बैक्टीरिया को भी उसी अधिकार से देखोगे जैसे मनुष्य का जीने का अधिकार है, तो शायद हम उस बीमारी को ठीक ही नहीं कर पाएँगे और बीमारियों से मनुष्य की जान जाती रहेगी। इसलिए इस कॉन्सेप्ट को इन्वायरमेंटल फैसिज्म भी कहा जाता है। अब environmental ethics को समझने के लिए हम तीन थ्योरीज को समझ सकते हैं। इसमें से फर्स्ट थ्योरी है एंथ्रोपोसेंट्रिक और ह्यूमन सेंटर्ड एथिक्स, जहाँ पर हम मनुष्य को बीच में, सेंटर में, यानी सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस देते हुए रखते हैं। फिर सेकंड है बायोसेंट्रिक एथिक्स या फिर इसी को बायोएथिक्स भी कहा जाता है। और थर्ड है इकोसेंट्रिक एथिक्स।
जहाँ हम कहते हैं कि इकोसिस्टम एक महत्वपूर्ण अंग है दुनिया का और उसके अंदर मनुष्य सिर्फ एक उनका हिस्सा है, यानी मनुष्य उतना महत्वपूर्ण नहीं है, वो सिर्फ एक अंग है पूरे इकोसिस्टम का। तो आइए समझते हैं इन तीजों ची-, तीनों चीज़ों को एक एक करके। तो सबसे पहले हम देखते हैं एंथ्रोपोसेंट्रिक और ह्यूमन सेंटर्ड एथिक्स को। ये कहता है कि एनवायरनमेंट एक क्रूशियल चीज़ है मनुष्य के लिए और इसलिए इन्हें हमें बचा कर रखना चाहिए, हमारी ड्यूटी है इसके प्रति। अब यहाँ पर इसे दो तरीके से देख सकते हैं। हम कहते हैं कि हमें वाइल्ड लाइफ का कंजर्वेशन करना चाहिए, हमें पेड़ों को कटने से बचाना चाहिए, लेकिन पेड़ों को काट कौन रहा है? मनुष्य ही पेड़ों को काट रहा है। तो एंथ्रोपोसेंट्रिक अप्रोच में ये चीज़ आती है कि चीज़ें हमारे यूटिलाइजेशन के लिए हैं और हम उन्हें यूटिलाइज कर रहे हैं, लेकिन साथ-साथ में हमें इन्वायरमेंट के प्रति भी सजग रहना चाहिए। फिर सेकंड है बायोसेंट्रिक एथिक्स, या फिर इसी को बायोएथिक्स भी कहा जाता है। ये कहता है जितनी भी तरह की लाइफ है उनका एक तरह का अधिकार है, लेकिन जहाँ बात भोजन की आ जाती है, जहाँ बात बीमारियों की आ जाती है, वहाँ पर बायोसेंट्रिक एथिक्स से फैल हो जाता है, पीछे हट जाता है। जैसे मैंने एग्जांपल दिया पिछली स्लाइड में टीबी का या फिर ट्यूबरकुलोसिस का, इसी प्रकार से और भी कई डिसीज़ हैं, ये भी इसी कैटेगरी में आएगा कि आप वायरसेस, बैक्टीरिया या फिर पैथोजेंस को आप उसी कैटेगरी में नहीं रख सकते जिस कैटेगरी में आप ह्यूमन लाइफ को रखते हो। उसके बाद थर्ड है इकोसेंट्रिक एथिक्स। ये कहता है कि इकोसिस्टम और environment deserve direct moral consideration. दूसरे शब्दों में कहे तो इकोसिस्टम एक बहुत बड़ी चीज, बहुत बड़ी सी चीज़ है जिसमें different communities, different plants, different animals, biotic components and abiotic components ये सारे हैं, और मनुष्य भी इन सारी चीज़ों में एक छोटी सी रोल प्ले कर रहा है, यानी कि वो इकोसिस्टम का एक हिस्सा है। अब ह्यूमन राइट्स और environmental ethics में क्या रिलेशनशिप है उसको देखते हैं। तो अगर हम बात करें ह्यूमन डिग्निटी की या ह्यूमन हेल्थ की या फिर ह्यूमन के सर्वाइवल की, अगर क्वेश्चन इनसे रिलेटेड होगा तो इसे हम कहेंगे कि स्ट्रॉन्ग ह्यूमन राइट्स है, ठीक है। लेकिन प्रॉपर्टीज आने के बाद हम कहते हैं कि ये हमारी प्रॉपर्टीज होनी चाहिए, ये होना चाहिए, हमारा अधिकार है, तो ये वीक, वीक ह्यूमन राइट्स कहा जाएगा, ठीक है। तो अगर प्रायोरिटी की बात करें इन्वायरमेंट के साथ तो कितनी प्रायोरिटी देंगे, तो सबसे ऊपर होगा स्ट्रॉन्ग ह्यूमन राइट्स और उसके बाद होगा इन्वायरमेंट और सबसे नीचे होगा वीक ह्यूमन राइट्स। तो हमें प्रोटेक्ट करना है तो हम प्रोटेक्ट करेंगे स्ट्रॉन्ग ह्यूमन राइट को उसके बाद इन्वायरमेंट को, फिर वीक ह्यूमन राइट्स को, ठीक है।